आज मैं आप सभी के बीच लेकर आई हूँ काले चने की टेस्टी घुगनी। कई लोग इसे सब्जी भी कहते हैं। तो आज मैं आप सभी के बीच सर्व करने वाली हूँ मूढ़ी और चने की घुगनी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और मूढ़ी घुगनी नाश्ता में बहुत सा आदमी इसे खाना पसंद करते हैं। तो चलिए आज मैं घुगनी बनाना शुरू करती हूँ। मैं चने को इसे रात भर भिगो ली हूँ। ये अच्छे से चने जो है ये फूल गई है। मैं कुकर को गैस पे चढ़ा दी हूँ। इसे मैं गर्म कर लेती हूँ। इसमें मैं सरसों का तेल डाल दी। जीरा डालकर, जीरा और मिर्च डालकर मैं इसे पका लेती हूँ। दोनों चीज़ को अच्छे से इसे लाल होने तक पका लेती हूँ। अब मैं इसमें प्याज को डाल देती हूँ। प्याज को डालकर इसे भी थोड़ी देर मैं पका लेती हूँ। प्याज को हल्का पका लिए हैं और मैं इसमें आलू भी डाल देती हूँ। दो से तीन आलू को मैं छीलकर डाल दे रही हूँ। इससे हमारा घुगनी जो है ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। आलू और चने की घुगनी मैं बना रही हूँ। आलू को थोड़ी देर भून लिए हैं और मैं इसमें चने को डाल देती हूँ। चने को डालकर और इसे मैं दोनों को पाँच मिनट तक इसे भून लेती हूँ। आप इसे अच्छे से भून ले तो चना का जो कच्चापन है और आलू का कच्चापन ये दूर हो जाएगा। घुगनी खाने में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। आलू और चने को मैं भून लिए हैं, इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ। नमक आप अपना अनुसार ले सकते हैं। मैं नमक डालकर इसे थोड़ी देर और भून लेती हूँ। भून कर मैं मसाला को डाल दूँगी। अब मैं इसमें अदरक, लहसुन को थकूच कर मैं डाल देती हूँ और डालकर इसे भी मैं थोड़ी देर भून लेती हूँ। मसाला में मैं हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ। आधी चम्मच मैं हल्दी पाउडर को डाल दी हूँ। दो चम्मच मैं धनिया पाउडर को डाल देती हूँ। एक चम्मच गरम मसाला को डाल देती हूँ। एक चम्मच गोल मिर्च जीरा का पाउडर डाल देती हूँ और मैं इसे भून लेती हूँ। मैं इसे अच्छे से दो तीन मिनट तक इसे भून लेती हूँ और इसमें थोड़ा सा पानी को डाल देती हूँ। पानी डालकर और घुगनी को मैं अच्छे से भून लेती हूँ। आप जितना ही मसाला को अच्छे से भूनेंगे, आपका जो घुगनी है उतना ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। आप चने को अच्छे से इसे भून लें। टमाटर को डालकर मैं इसे भून लेती हूँ। मैं टमाटर को डाल दी हूँ, ऐसे मिला लेती हूँ और मिलाकर थोड़ी देर इसे और भून लेती हूँ। मैं चना को अच्छे से भून ली हूँ, आलू भी भुना गया अच्छे से। अब मैं इसमें पानी को डाल देती हूँ। पानी आप अपना अनुसार डाल सकते हैं। मैं पानी को एक से डेढ़ गिलास पानी को डाल देती हूँ। डालकर ऐसे मिलाकर मैं कुकर को ढक्कन बंद कर दे रही हूँ। तो आप इसे मूढ़ी के खाना साथ खाना चाहते हैं या पूरी पराठा के साथ, सभी चीज़ों के साथ घुगनी खाना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे कोई चीज़ के साथ खा सकते हैं। मैं पानी को डाल दी हूँ, पानी डालकर और कुकर का ढक्कन मैं बंद कर देती हूँ। आप इसे चार से पाँच सीटी लगा लें। आपका चना का जो सब्ज़ी है ये पककर तैयार हो जाएगा। कुकर का ढक्कन मैं बंद कर दे रही हूँ। कुकर का ढक्कन मैं बंद कर दी हूँ। हमारा टेस्टी घुगनी बनकर तैयार है। मैं मूढ़ी के साथ इसे सर्व कर लेती हूँ। मूढ़ी या घुगनी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो मैं मूढ़ी को सर्व कर ली हूँ। इसमें मैं सब्जी को डाल देती हूँ। ये चने का सब्जी और मूढ़ी आप इसे एक बार खाइएगा तो इसका स्वाद कभी भी नहीं भूल पाइएगा। तो आप इसे एक बार अपना घर में ज़रूर ट्राई करके देखें, ये बहुत ही टेस्टी बना हुआ है।
तो हमारा मूढ़ी और घुगनी का कैसा लगा रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आप सभी से मिलती हूँ कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें।